दीदी, हमारे माता पिता को लकड़ियों के अंदर रखकर जलने के लिए क्यों छोड़ दिया आपने? अब हमारे माता पिता इस दुनिया में नहीं रहे। तो फिर हमारे माता पिता कहाँ चले गए हैं दीदी? अब वो भगवान के घर गए हैं और अब से हम दोनों को एक साथ अकेले ही रहना होगा। नहीं दीदी, मुझे भी माँ और पिताजी के पास ही जाना है, मुझे भी चिता के ऊपर रखकर जला दो।
ये सुनते ही शगुन और भी ज्यादा फूट फूट कर रोने लगती है। वो अपनी छोटी बहन पूर्वी को गले से लगा लेती है और उससे कहती है,
माँ और पिताजी तो मेरा साथ छोड़कर चले गए बहन, अब तुम मेरा साथ छोड़कर मत जाना। तुम्हारे अलावा अब मेरा इस दुनिया में कोई नहीं है। तुम ही मेरी दुनिया और तुम ही मेरा परिवार हो।
शगुन ऐसा कहकर अपनी बहन के साथ वापस घर आने लगती है, लेकिन घर आते ही उन्हें अपने घर के बाहर कुछ गुंडे नजर आते हैं।
कौन हो तुम लोग? हमारे घर के बाहर क्या कर रहे हो?
दीदी, मुझे इन लोगों से डर लग रहा है।
तभी वहां दरोगा आता है। अरे अब ये घर तुम्हारा नहीं बल्कि मेरा है। ये देखो दस्तावेज, तुम्हारे पिताजी ने और तुम्हारी माँ ने घर के नाम पर मुझसे पैसा लिया था। कमीने तुम्हारे माँ बाप पैसे चुकाने से पहले ही भगवान को प्यारे हो गई। अब से ये घर मेरा हुआ है, इसे बेचकर मैं अपना पैसा वसूलूंगा। शगुन दरोगा के ये बोलते ही उसके पैरों में गिरकर उससे कहती है,
ऐसा मत कीजिए, मैं आपके पैर पड़ती हूँ। हमारे पास हमारे माता पिता और इस घर के अलावा कुछ नहीं था। हमें इस घर से मत निकालिए। हमारे सर पर इस छत के अलावा और कोई छत भी नहीं है।
दरोगा शगुन से अपना पैर छुड़ाकर अपने गुंडों के साथ वहां ताला लगाकर चला जाता है। शगुन वहीं रोती रह जाती है।
दीदी, अब हम लोग कहाँ जाएंगे, कहाँ रहेंगे?
कहीं तो जाएंगे, कहीं कोई दरवाजा तो खुलेगा हमारे लिए।
शगुन अपनी बहन पूर्वी के साथ अब दर दर की ठोकरें खाने लगती है। उनके पास रहने के लिए छत भी नहीं थी, खाने के लिए खाना भी नहीं था। इसी के चलते वो दोनों भीख मांगना शुरू कर देती हैं।
अंकल अंकल एक समोसा दे दो, बहुत जोरों से भूख लगी है।
अरे चल जा यहाँ से, तेरे जैसे बहुत आते हैं भिखारी। अब हर किसी को थोड़े ना समोसा देता रहूंगा। दुकान वाला पूर्वी को धक्के मारकर वहां से भगा देता है। पूर्वी रोने लगती है।
नहीं बहन, मत रो, तुम्हें भीख मांगने की जरूरत नहीं है, मैं खुद ही भीख मांग लूंगी।
शगुन तभी रेड लाइट पर एक लड़के को गाड़ियों के शीशे साफ करते हुए देखती है। कुछ गाड़ी वाले उसे पैसे भी दे रहे होते हैं।
पूर्वी, तुम यहीं पर रुको, मैं बस अभी आती हूँ।
शगुन अपने गले से चुन्नी उतार कर रेड लाइट पर आती जाती गाड़ियों के शीशे साफ करने लगती है, जिसके चलते उसे बहुत मेहनत करनी पड़ती है। कोई उसे पैसे देता तो कोई बिना गाड़ी रोके वहां से चला जाता। तभी वहां एक बड़ी सी गाड़ी आकर रुकती है, जिसके अंदर एक प्रेग्नेंट लेडी बैठी होती है।
मैडम, मैं आपका शीशा साफ कर रही हूँ, आप मुझे बस कुछ रुपए दे देना। मेरी बहन सुबह से भूखी है, उसने कुछ नहीं खाया है, मुझे उसे खाना खिलाना है।
शगुन की मेहनत और लगन देखकर उस प्रेग्नेंट लेडी को उसके ऊपर तरस आ जाता है।
जिस उम्र में इन बच्चों को स्कूल जाना चाहिए, खेलकूद करना चाहिए, उस उम्र में ये Anath bacche संभलना सीख जाते हैं।
आराध्या इतना सोचकर गाड़ी का शीशा डाउन करती है।
तुम्हारा नाम क्या है? मेरा नाम शगुन है। वहाँ मेरी छोटी बहन पूर्वी खड़ी है। देखो, मैं कुछ ज्यादा खास मदद तो नहीं कर सकती तुम्हारी, लेकिन ये कुछ पैसे हैं, इससे तुम अपना खुद का कुछ काम खोल लेना। जानती हूँ आगे की जिंदगी में तुम्हें मेहनत करनी है। देखो, इन पैसों से आज का मत सोचना, आने वाले कल के बारे में सोचना।
आराध्या पैसे देकर वहां से चली जाती है। इसके बाद शगुन वापस अपनी बहन के पास आती है और वो देखती है कि गर्मी से उसकी बहन पूर्वी की हालत बहुत ज्यादा खराब हो जाती है।
चलो यहाँ से, यहाँ बहुत धूप हो रही है, किसी पेड़ की छांव में बैठेंगे।
शगुन और पूर्वी एक पेड़ की छांव में आकर बैठ जाते हैं और शगुन बहुत देर तक सोचती है।
ऐसा क्या करूं मैं इन पैसों का जिससे मैं और पैसे कमा सकूं?
तभी वहां से एक फालूदा कुल्फी वाला जा रहा होता है। फालूदा कुल्फी वाले, फालूदा कुल्फी ले लो, फालूदा कुल्फी वाले, कुल्फी ले लो फालूदा की।
शगुन दीदी, मुझे भी फालूदा कुल्फी खानी है।
अगर मैंने पूर्वी को पैसों से फालूदा कुल्फी खिला दी तो मैं काम नहीं खोल पाऊंगी और नए काम के पैसों में से कुछ पैसे कम हो जाएंगे। और अगर मैं फालूदा कुल्फी का काम ही खोल लूं तो मैं खुद पैसे कमा सकती हूँ और अपनी बहन को फालूदा भी बनाकर खिला सकती हूँ।
शगुन ऐसा सोचकर फालूदा कुल्फी वाले के पास जाती है और उसे फालूदा कुल्फी बनाते हुए देखती है। वो फालूदा कुल्फी सीख कर फालूदा कुल्फी का सामान लेकर आती है और खुद पेड़ के नीचे बैठकर फालूदा कुल्फी बेचना शुरू कर देती है।
सबसे पहले मेरी फालूदा कुल्फी मेरी बहन के लिए, ये लो, खाकर बताओ कैसी है।
अच्छी है, अच्छी है तेरी फालूदा कुल्फी दीदी, बहुत अच्छी है।
शगुन को पेड़ के नीचे फालूदा कुल्फी बेचते हुए काफी समय हो जाता है और उसकी फालूदा कुल्फी खाने कोई नहीं आता, जिसके चलते वो निराश हो जाती है।
अभी तक कोई नहीं आया, अब मैं क्या करूं? मेरा सारा सामान खराब ना हो जाए, ऊपर से गर्मी भी बहुत हो रही है।
तभी वहां एक औरत आती है।
अरे चुकरिया, कैसे बेच रही है फालूदा कुल्फी? आंटी दस रुपए की एक है, खाकर देखो मजा आ जाएगा। चल ठीक है, बना दे।
शगुन Jhumri के लिए एक फालूदा कुल्फी बनाती है, जिसे खाते ही Jhumri उसे अपने मुंह से उगल देती है।
अरे का मुंह का टेस्ट ही बिगाड़ दिया।
आपको पसंद नहीं आई तो दूसरी बना कर दूं, पैसे नहीं लूंगी, चिंता मत कीजिए।
ये सुनकर Jhumri हंसने लगती है।
<laughs> अरे नादान बालक, अगर इस तरह कमाने की कोशिश करोगी तो कभी जिंदगी माँ आगे ना बढ़ पाओगी। हमारे पास एक जादुई पुड़िया है, अगर चाहिए तो बोलो। जादुई पुड़िया? ये जादुई पुड़िया मेरे किस काम आएगी? तुम ये जादुई पुड़िया के चूरन को थोड़ा थोड़ा अपनी फालूदा आइसक्रीम में रोज मिलाना और फिर देखना कितनी जल्दी तुम फेमस हो जाती हो, Jhumri की तरह।
ये सुनकर शगुन खुश होती है और Jhumri से जादुई पुड़िया ले लेती है, जिसके बाद वो अपनी फालूदा आइसक्रीम में जादुई पुड़िया से चुटकी भर चूरन निकाल कर फालूदा आइसक्रीम में डाल देती है, जिससे वहां एक स्वादिष्ट खुशबू फैल जाती है और लोग आना शुरू हो जाते हैं। अरे मेरे लिए भी बनाना एक फालूदा आइसक्रीम।
एक मेरे लिए भी बना देना।
इतने सारे ग्राहकों को देखकर शगुन थोड़ी हैरान रह जाती है। वो एक एक करके सभी को फालूदा आइसक्रीम बनाकर देती है। तो वहीं इस बीच Jhumri अचानक से वहां से गायब हो जाती है। Jhumri कोई और नहीं बल्कि अनाथ बहनों की स्वर्गीय मां थी, जो उनकी मदद करके वहां से चली गई थी। अब जादुई पुड़िया के सहारे Anath behne फालूदा आइसक्रीम बेचकर अच्छे खासे पैसे कमाने लगती हैं।
देखो Purvi, इतने पैसे हैं हमारे पास कि हम एक दिन में खर्च भी नहीं कर पाएंगे।
दीदी बहुत जोरों से भूख लगी है, अब तो आप मुझे कुछ अच्छा सा खाना खिला दो।
हाँ मेरी बहन, अब तो हम अच्छा खाना भी खा सकते हैं और एक रहने के लिए घर भी ले सकते हैं।
इस तरह शगुन अपनी बहन को एक रेस्टोरेंट में लेकर जाती है और वहां खाना खिलाती है और साथ ही एक किराए का मकान भी ले लेती है। रोजाना गर्मी में दोनों बहनें मिलकर पेड़ के नीचे फालूदा आइसक्रीम बेचती हैं। देखते ही देखते उन्हें वहां फालूदा आइसक्रीम बेचते हुए कुछ समय बीत जाता है। कुछ साल बाद वो इतनी फेमस हो जाती हैं कि उस पेड़ के नीचे उनकी खुद की दुकान बन जाती है। अरे देखो, मैं शर्त लगाता हूँ आज इंडिया ही क्रिकेट जीतेगी। अरे ऐसा हो ही नहीं सकता, पाकिस्तान ने अच्छे रन लिए हैं, आज तो इंडिया का जीतना मुश्किल है। अगर आज इंडिया जीत जाती है ना तो मैं तुम सभी को फालूदा आइसक्रीम खिलाऊंगा, वो भी अनाथ बहनों की फेमस दुकान से। ये सुनकर सभी बहुत खुश हो जाते हैं। देखते ही देखते इंडिया मैच जीत जाती है और सभी शगुन और Purvi की फालूदा आइसक्रीम की दुकान पर आइसक्रीम खाने आते हैं। अरे दीदी, आज मेरी तरफ से इन सभी को फालूदा आइसक्रीम खिलाओ, अपनी जादुई फालूदा आइसक्रीम जिसे खाते ही हर कोई मदहोश हो जाता है। इसका स्वाद तो जुबान से जाता ही नहीं है।
हाँ हाँ हो जाएगा। क्यों, आखिर जादुई फालूदा आइसक्रीम जो है, वैसे किस खुशी में सभी को फालूदा आइसक्रीम खिला रहे हो, वो भी फ्री फोकट में?
हाँ, इंडिया जीत गई इसी खुशी में।
फिर तो मेरी तरफ से मेरी जादुई फालूदा आइसक्रीम आज सभी के लिए मुफ्त मुफ्त मुफ्त।
इस तरह Anath behne जादुई फालूदा आइसक्रीम बेचते हुए अपनी जिंदगी खुशी से बिताने लगती हैं और अब उन्हें किसी भी चीज की कोई परेशानी नहीं होती।